Hinkhoj Dictionary के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आप हैं मेरे साथ यानी Taruna के साथ। आज के, के वीडियो में हम जानने वाले हैं English के कुछ ऐसे words जो के वीडियो जो अक्सर हम हिंदी में यूज़ करते हैं। आज हम उनकी English भी जानेंगे। आज का वीडियो Part-2 है। Part-1 यहाँ पर आप देख रहे हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर किया हुआ है। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है तो उसे भी देखिए। काफ़ी words हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। I am sure आपको वो वीडियो अच्छा लगेगा। और आज का वीडियो भी हम शुरू करते हैं। तो चलिए, रेडी हैं जानने के लिए कुछ ऐसे ही daily used hindi words english में। तो आज का पहला वर्ड है पारंपरिक। पारंपरिक conventional. For example, I am raised in a conventional but a very rich family. मैं एक पारंपरिक फैमिली में पैदा हुई या बड़ी हुई। मैं एक पारंपरिक पर अमीर फैमिली में पली बड़ी हूँ। सो, पारंपरिक आप उसको भी बोल सकते हैं कि मेरा ड्रेस पारंपरिक है, तो वहाँ पर आप ट्रेडिशनल वर्ड का यूज़ ज़्यादा करेंगे, वो ज़्यादा सूटेबल है। पर कन्वेंशनल जब आप बोलना है आपको कि आपकी सोच पारंपरिक है, आपकी फैमिली पारंपरिक है, तो आप ट्रेडिशनल वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे English में, आप कन्वेंशनल वर्ड का यूज़ करेंगे। बेचैनी होती है ना कभी-कभी आपको बेचैनी, जब बहुत घबराहट होने लगती है तो बेचैनी होने लगती है। घबराहट अलग चीज़ है, बेचैनी अलग चीज़ है। बेचैनी को के लिए जो English वर्ड है वो है desperation. His desperation to survive made him to do all wrong things. जीने की उसकी जो बेचैनी है, सर्वाइव करने की जो बेचैनी है, उसने उसे हर तरह के गलत कामों को करने के लिए प्रेरित किया या काम करने दिया। सो, बेचैनी, डेस्परेशन। कभी-कभी होती है ना आपको भी, अरे मेरे को वो चीज़ मिलनी ही चाहिए, तो उसकी बेचैनी कि किसी भी तरह से मुझे वो चीज़ मिल जाए। सो, वो बेचैनी के लिए आप English में वर्ड यूज़ करेंगे डेस्परेशन। आकर्षित या मंत्रमुग्ध, बहुत बार इस वर्ड का यूज़ करते हैं, उ-, उसकी सुंदरता ने मुझे मंत्रमुग्ध कर दिया या आकर्षित किया। Fascinated, we were absolutely fascinated by their performance. हम लोग उनकी परफॉर्मेंस से पूरी तरह से मंत्रमुग्ध थे या आकर्षित थे।
विनाशकारी। अभी कुछ दिन पहले साल के बिगनिंग में ही यूक्रेन और रशिया के बीच युद्ध शुरू हुआ। फिर साल के मिड में आपने देखा इराक और हमास के बीच युद्ध हुआ। तो एक तरह से ये सभी युद्ध एक तरह से विनाशकारी थे। तो विनाशकारी के लिए जो वर्ड यूज करेंगे वो है ruinous. War is expensive and this one could be ruinous. युद्ध बहुत महँगा होता है, एक्सपेंसिव होता है, खर्चीला होता है, पर ये एक विनाशकारी युद्ध है जिसमें बहुत नुकसान होने वाला है। नेक्स्ट वर्ड है निराशाजनक। बहुत इजी वर्ड है और English में जो इसके लिए वर्ड यूज करेंगे वो है gloomy. The weather is rather gloomy today. आज का मौसम बहुत निराशाजनक है। जब बादल रहते हैं, काले काले बादल, तो हमेशा वो अच्छी वाली फीलिंग नहीं आती है। कभी कभी वो सब देख के घबराहट होने लगती है या निराशा होने लगती है, तो उसे कहते हैं ग्लूमी। नेक्स्ट वर्ड है सावधान या चौकस या दूरदर्शी भी इसको आप बोल सकते हैं कि उसका जो विजन है वो बहुत दूरदर्शी है या सावधान है। इसके लिए English वर्ड है prudent. His decision was prudent and timely. उसका जो डिसीजन है वो दूरदर्शी है और समय पर लिया गया है। नौसिखिया, अरे उसको तो कुछ नहीं आता, बिल्कुल नौसिखिया है। किसके लिए वर्ड यूज करते हैं? जो उस क्षेत्र में बिल्कुल नया नया हो, जिसको कुछ नहीं आता हो। English में उसके लिए वर्ड है novice. I have never driven a car before, I am a complete novice. मैंने कभी पहले कार नहीं ड्राइव की है, मैं बिल्कुल नौसिखिया हूँ, मुझे कुछ नहीं आता है, नई हूँ मैं इस क्षेत्र में। और नॉविस का अगर आप अपोजिट वर्ड देखें, एंटोनिम देखें, तो वो क्या होगा? अनुभवी यानी वेटरन। वेटरन अनुभवी। She is also a veteran campaigner for human rights. वो ह्यूमन राइट्स, मानवीय अधिकारों की एक अनुभवी कैंपेनर है। मनोहर, इसके लिए English वर्ड यूज करेंगे विंसम। पर ये विंसम कब यूज करेंगे? जब attractive and pleasing with simple qualities हो, पर वो जो क्वालिटीज हो ना वो बच्चों की तरह हो। बच्चों को देखते हैं ना, उनकी जो स्माइल है कितनी मनोहर होती है, बिल्कुल प्लीजिंग होती है, अट्रैक्टिव होती है। तो अगर आप वो स्माइल देख रहे हैं, वो क्वालिटीज देख रहे हैं, तो आप विंसम वर्ड का यूज करेंगे मनोहर के लिए। She had a winsome girlish smile. उसकी जो स्माइल है वो गर्लिश है और बहुत मनोहर है, प्यारी है। नेक्स्ट वर्ड है चमकीला, ल्यूमिनस।
इसके लिए जो वर्ड है ल्यूमिनस, ये लाइट्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, या जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, her eyes were luminous with joy, उसकी आँखें खुशी से चमकीली हो गई, चमक आ गई उसकी आँखों में। <coughs> या फिर she wore luminous green socks, अभी क्रिसमस टाइम आ रहा है तो हरे रंग की, रेड कलर की सॉक्स पहनते, तो उसने चमकीले हरे रंग की सॉक्स पहनी थी। नेक्स्ट वर्ड है श्रद्धा, आदर या सम्मान। इसके लिए जो वर्ड आप English में यूज कर सकते हैं वो है veneration. Veneration, I know easy words भी हैं, पर ये वीडियो बनाने का एक मकसद ये भी है कि आपको कुछ नए words पता चले। आप इजी words भी यूज़ कर सकते हैं जो आप English में हमेशा यूज़ करते हैं, पर वेनरेशन इज समथिंग न्यू जो आपको अपने vocabulary में ऐड करना चाहिए। एग्जाम्पल देखिए, I can not find words to express the veneration I feel for those soldiers. मेरे पास words नहीं है सम्मान अपने उनके लिए श्रद्धा या आदर एक्सप्रेस करने के लिए जो मैं अपने सोल्जर्स, सैनिकों के लिए सोचता हूँ, मेरे पास उसके लिए words नहीं है। या अभी कोरोना फिर से सर्ज हो रहा है, बढ़ रहा है, तो याद है फर्स्ट कोरोना वेव में हमारे जो मेडिकल डिपार्टमेंट के लोग थे उन्होंने कितनी हेल्प की थी, किस तरह से अपनी जान पर खेल कर, जान दाव पर लगाकर दूसरे लोगों की सेवा की थी। तो I don't have any words to express the veneration for those medical staff. Next word है अस्त व्यस्त। मेरा घर बहुत अस्त व्यस्त है आज। Haphazard. The books had been placed on the shelves in a haphazard manner. Shelves में बुक्स को बहुत ही अस्त व्यस्त तरीके से रखा गया। या मैं, जैसे कि मैंने बताया, मेरा घर आज बिल्कुल अस्त व्यस्त है। My house is in a haphazard manner. अभिव्यक्ति, आप अपनी अभिव्यक्ति कर सकते हैं शब्दों में। तो अभिव्यक्ति के लिए English वर्ड है manifestation. Her work with the poor was a manifestation of her compassionate nature. गरीबों के लिए उसका काम उसकी दयालु भावना का की एक अभिव्यक्ति है। मैनिफेस्टेशन, अभिव्यक्ति के लिए जो English वर्ड है वो है मैनिफेस्टेशन। विचार करना, क्या वर्ड आप यूज करते हैं? थिंक। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि नया वर्ड सीखना है। Contemplate, you can use contemplate.
ये एक नया वर्ड, अच्छा वर्ड है जो आपको बिल्कुल अपनी वोकेबलरी में ऐड करना चाहिए। और इसी बीच में आप ज़्यादा विचार मत कीजिए, don't think a lot. वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं आगे भी ऐसे words आपके लिए लेते आऊँगी, तो फिर जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए हमारे वीडियो को। एग्जाम्पल देखते हैं विचार करना यानी कंटेम्पलेट का। The owner of the team contemplated moving his kabaddi club to another city. जो टीम का ओनर है, मालिक है, वो कबड्डी क्लब को दूसरे सिटी में ले जाने की के लिए विचार कर रहा है। पूर्वानुमान करना, प्रेडिक्ट। नॉर्मल वर्ड क्या है? Predict. But new word which you can use now is anticipate. At this stage we cannot really anticipate what will happen. इस स्टेज पर अभी के समय में ये पूर्वानुमान लगाना कि आगे क्या होगा, बिल्कुल नहीं कर सकते इसे। सो, पूर्वानुमान करना, एंटिसिपेट। पवित्रता का हनन। आजकल देखा जाता है कि मंदिरों में लोग गए, वहाँ पर कुछ ऐसे कार्य किए जिससे लोगों की श्रद्धा को आह-, आहत पहुँचा, तो एक तरह से वो पवित्रता का हनन हुआ। मंदिर है या कोई भी रिलीजियस प्लेस पर गए तो उसे कहा जाता है desecration. She was arrested and convicted of murder and desecration. उसे अरेस्ट किया गया, पकड़ा गया, किस लिए? मर्डर के लिए और पवित्रता का हनन करने के लिए। अगर किसी भी रिलीजियस प्लेस पर या कोई भी होली चीज़ के खिलाफ आप जाकर उसके अगेंस्ट कुछ काम करते हैं, या काम करना नहीं होता एक्चुअली, ये उसके, अ, उसकी जो पवित्रता है, होलीनेस है, उसको आहत पहुंचाना, तो उसके लिए आप डिस्क्रेशन वर्ड का यूज़ करेंगे। डगमगाना या दुविधा, यहाँ पर वॉक के लिए डगमगाना यूज़ नहीं किया है। डगमगाना दुविधा में, आप दुविधा में हैं कि क्या करूँ क्या नहीं करूँ, तो उसके लिए जो इंग्लिश वर्ड है वो है vacillate. Vacillate, to be uncertain what to do और to change often between two options. जैसा कि मैंने बताया कि सर्टेन नहीं है, श्योर नहीं है कि मुझे क्या करना चाहिए, कभी ये करना चाहिए, कभी ये करना चाहिए, यही सोचते रहते हैं, तो उस दुविधा को हम बोलते हैं vacillate. Her mood vacillated between hope and despair. Move करते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ, जो है दिखावा नहीं करने वाला। कुछ लोग होते हैं जो दिखावा करते हैं, कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल दिखावा नहीं करते, उन्हें कहा जाता है unpretentious. In spite of his fame he was thoroughly unpretentious.
बहुत प्रसिद्धि है उसके पास, पर फिर भी वो बिल्कुल दिखावा नहीं करता, बिल्कुल सरल व्यक्ति है। सो दिखावा नहीं करने वाला, अनप्रिटेंशियस। नेक्स्ट वर्ड है अहंकारोन्मादी। एक होता है अहंकार और एक होता है कि उस अहंकार में पागल हो जाना एक तरह से, उसे कहा जाता है megalomaniac. Some people actually called me a megalomaniac because of my ambitious ideas. कुछ लोग मुझे अहंकारोन्मादी कहते हैं क्योंकि मेरी जो आइडियाज़ हैं वो बहुत एम्बिशियस हैं। सो, अहंकार से एक और स्टेप आगे, उसे कहा जाता है मेगलोमैनियाक। नेक्स्ट वर्ड है ठगना। बहुत इजी वर्ड है, थोड़ा इजी वर्ड भी देखना चाहिए ना। इसे कहा जाता है cheat. They cheat people by they cheat people by charging too much for construction materials. वो लोगों को ठगते थे कैसे? कंस्ट्रक्शन मटेरियल पर बहुत ज़्यादा चार्ज लगा के, पैसे लगा के। खुशामद करना, flatter. I knew he was only flattering me because he wanted to borrow some money. मैं जानता था या जानती थी कि वो सिर्फ मुझे मेरी खुशामदी कर रहा है, चमचागिरी कर रहा है, बटरिंग कर रहा है। ये भी बोलते हैं ना कि बटरिंग कर रहा है, क्यों? क्योंकि उसे कुछ पैसे उधार चाहिए। पछताना, इसकी English होती है repent. He repented of his sins just before, just hours before he died. वो मरने से कुछ घंटों पहले ही उसने अपने जितने भी सिंस थे, पाप थे, उसके लिए रिपेंट किया, पछताया। कानाफूसी करना, आप करते हैं कि नहीं कानाफूसी? इसे कहते हैं whisper. The whole class was whispering about the leaked paper. पूरी क्लास जो पेपर लीक हुआ था उसके बारे में कानाफूसी कर रही थी। छिप छिप कर देखना, याद है आपको जब आप छोटे थे घर में कोई मेहमान आता था, दरवाजे के पीछे से छिप छिप कर देखते थे या पर्दे के पीछे से छिप छिप कर देखते थे। आप अपना ही टाइम नहीं, अभी छोटे बच्चों को घर में देखिए, वो भी ऐसा ही करते हैं। तो इसे कहा जाता है English में peep, P double E P, peep. The small girl was peeping through the curtains. छोटी लड़की पर्दे के पीछे से छिप छिप कर देख रही थी। नीचा दिखाना, नीचा दिखाना humiliate. He was humiliated by his own friends and colleagues. वह अपने खुद के दोस्तों और सहयोगियों, सहकर्मियों के द्वारा नीचा दिखाया गया, ह्यूमिलिएट किया गया। नेक्स्ट वर्ड है व्यवहारिक, pragmatic. He favored a pragmatic approach to the problem.
वह समस्या का एक व्यवहारिक अप्रोच का फेवर किया, उसने फेवर किया। यहाँ पर व्यवहारिक प्रैग्मेटिक मतलब एक ऐसा सॉल्यूशन या ऐसी चीज़ जो पॉसिबल हो अभी के टाइम में, उसे कहते हैं व्यवहारिक। और जो आज का लास्ट वर्ड है वो है अंदाजन। आपको क्या लगता है कि ये वीडियो के अंदाजन कितना लंबा होगा? अंदाजन अप्रॉक्सीमेटली, ये वर्ड तो आप काफ़ी यूज़ करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में कि इस कपड़े की का अंदाजन क्या कीमत होगी, क्या आप बता सकते हैं? तो approximately the work will take approximately two weeks and cost approximately rupees twenty thousand. इस काम को पूरा करने में अंदाजन या लगभग भी आप बोल सकते हैं, लगभग दो सप्ताह लगेगा और खर्चा आएगा बीस हज़ार रुपये, अंदाजन बीस हज़ार। तो नॉट एग्जैक्ट कॉस्ट, अंदाजन इसके आसपास ही रहेगा। तो ये थे ये थे ऐसे 25 words जो आप यूज़ करते हैं हिंदी में। आज English में भी उनके लिए words जाने और उन हिंदी words के आपको मीनिंग English के words भी पता होंगे कुछ के, पर आज कुछ नए words भी हमने जाने, right? So I am sure आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके लिए इंटरेस्टिंग होगा और इन्फॉर्मेटिव भी रहा होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ में हमारे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको हमारे आने वाले अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिले। मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और words के साथ आऊँगी, एक नए टॉपिक के साथ आऊँगी आऊँगी। Till then have a nice day, bye bye, enjoy your day.